नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुम्भ राशि वालों, देवगुरु बृहस्पति एक बार फिर से मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं 20 नवंबर 2020 को। और गुरु जब राशि परिवर्तन कर धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे, तब यहाँ पर उनको साथ मिलेगा शनिदेव का, जो कि पहले से विराजमान है। अब देवगुरु और शनिदेव एक साथ हो जाएँगे। क्योंकि मकर राशि गुरु की नीच राशि है, अब दोनों जब इकट्ठे होंगे और यहाँ पर 5 अप्रैल 2021 तक एक साथ रहेंगे, तब आप कुंभ वालों के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और ये प्रिडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, 20 नवंबर से देवगुरु मकर राशि में आएँगे, तब गुरु शनि का गुरु चांडाल दोष बनेगा। अब यहाँ पर कुछ विपरीत घटनाएँ जीवन में होंगी, क्योंकि गुरु सभी ग्रहों में सबसे विशाल और विस्तृत है, बड़ा है और सूर्य की एक परिक्रमा पूर्ण करने में लगभग 11 साल 9 महीने लगाता है और वहीं पर एक राशि का भ्रमण पूरा करने में लगभग 13 महीने का समय लगता है। अब जब वो नीच राशि में आएँगे, शनिदेव के साथ आएँगे और यहाँ पर गुरु चांडाल दोष बनाएँगे, तब क्या होगा आप कुम्भ राशि वालों का हाल, आज हम आपसे यही साझा करेंगे। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए और यह प्रेडिक्शन पूरी तरह से चंद्र राशि पर आधारित है। देखिए, गुरु का मकर राशि में आने से और आप अगर कुम्भ राशि के हैं तो आपके बारहवें भाव में ऐसा होने वाला है, यानी बारहवां भाव जिसको हम कहते हैं खर्चों का भाव, मोक्ष का भाव, विदेश का भाव। अब क्या होगा जब देवगुरु और शनिदेव आपके विदेश भाव में बैठ जाएँगे, तो देवगुरु का कुम्भ राशि वालों आपके लिए बहुत सारी खुशियां लेकर आएँगे, क्योंकि आपके विदेश भाव में जब गुरु शनि एक साथ होंगे तब जीवन में आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। और इस समय आपके लिए अगर आप जॉब करते हैं तो आप बदलाव ना करें, जहां जॉब कर रहे हैं वहीं पर रहें, यहीं पर आपकी तरक्की होगी। धन के मामलों में छप्पर फाड़ सफलता, क्योंकि अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन जैसी चीज़ें आप ले सकते हैं और वो भी बहुत ही सरल और सस्ते में, क्योंकि ये समय बस ये समझ लें कि आपको दोनों हाथों से वो दे रहे हैं और आप पे ये निर्भर करता है कि आप कितना ले सकते हैं। मकर राशि में आने के बाद देवगुरु कुंभ वालों आपके लिए यहाँ पर अगर आप विदेश से कोई कारोबार करते हैं, विदेशी विदेशी वस्तु के व्यापारी हैं, तो भी आपके जीवन में ढेर सारा यहाँ मान सम्मान, दौलत, शोहरत, लगभग सब कुछ। अगर हम आपके घरेलू जीवन की बात करें तो जीवन साथी का साथ भी मिलेगा, अपनों से लाभ होगा, दोस्तों का साथ मिलेगा और देवगुरु मकर में आकर आपके शत्रु विरोधी को दबाए रखेंगे।
क्या करें कि सब कुछ सही समय पे सही तरीके से हो, ये भी जानेंगे। लेकिन उसके पहले एक और बात देखिए कुंभ वालों, चूंकि हानि का भाव भी है बारहवें भाव, अब हानि का भाव है तो आप अध्यात्म की ओर मुड़ेंगे, दान धर्म करेंगे, अच्छे अच्छे जगह जैसे धर्म कार्य में खर्चे करेंगे, पद प्रतिष्ठा भी मिलेगी। लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा दान करना कहीं तंगी की ओर ना ले जाए, इसका भी आपको ध्यान देना चाहिए। क्योंकि अब मान लेते हैं आपने प्रॉपर्टी, अपना मकान लेना है, आपने ले लिया और यहाँ पर कहीं आप बाद में आप बुरे ना फंस जाएं, इसका लिए ध्यान रखिएगा। लेकिन हाँ, धन ज़रूरत से ज़्यादा खर्च करने से बचिए। और शत्रु विरोधी हालांकि शांत है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो आपके अपने ही शत्रु होते हैं, गुप्त शत्रु जिसको कहते हैं। आपको लगता है कि वो लोग आपके अपने हैं लेकिन वो शत्रुता करते हैं, ऐसे लोग आपको नीचा दिखा सकते हैं, तो उनसे सावधान रहें। लेन देन के मामलों में बहुत सावधानी रखिएगा, नहीं तो आपको हानि हो जाएगी। तो इन हानियों से भी आपको बचना होगा। सबसे अंत में एक और बात जान लें। देखिए, चूँकि ये भाव होता है विदेश का भाव, तो विदेश से तो लाभ होगा ही, अच्छा खासा लाभ होगा। धन के मामलों में समय अच्छा है, लेकिन उच्च ये जो होता है ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे हैं, ज़्यादा प्रॉफिट होगा, यानी जैसे लॉटरी, जुआ, सट्टा, शेयर मार्केट, इन चीज़ों में सोच समझ कर जाए। तो अगर आपके स्वास्थ्य की बात करें तो थोड़े से अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए और जो बड़े बुजुर्ग हैं उनको भी ध्यान रखना चाहिए। कोरोना का वक्त है, थोड़े से संक्रमण से बचें। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए? देखिए, सही समय पर सही डिसीजन लेने के लिए गायत्री मंत्र का पाठ नियमित रूप से करें तो बेहतर होगा। फिलहाल विदा लेंगे। हर हर महादेव।